जैमा, इंद्राक्षी, जयंबे इंद्राक्षी धाम में दर्श्रकों को आप सभी का महारदिक स्वागत करते हैं आज के दिन जिन जात्कों का जनम दिवसाय, मेरिज एनिवर्सरी उन सभी को हमारे तरफ से बहुत-बहुत शुब कामना आएगा जीवन में कई बार कुछ ऐसे संकेत हमें आने वाले समय के बारे में समझा जाते हैं जो हमारा समय सुभ या सुभ हो सकता है लेकिन कई बार उन संकेतों को हम इग्नौर कर जाते हैं हम समझ नहीं पाते हैं तो आने वाले वो सुबता बरे संकेत कौन से हैं आज शुबता वाली हम बात नहीं कर रहें आपसे, शुबता वाले संकेतों के बारे में आपसे हम बताएंगे, ध्यान से सुनिएगा, छोटा सा सब्जेक्ट है, लेकिन कहीं न कहीं आपके कामा सकता है, आईए पहले आज कहम पंचांग देखें, छै जनवरी सन दोहजार चो अब देखो, जीवन है ये, जीवन में कई बार हम पूजा कर रहे हैं, पाट कर रहे हैं, किसी से मिल रहे हैं, रात्री में सो रहे हैं, सुबह उठ रहे हैं, लेकिन कई बार कुछ ऐसे संकेत हमें नजर आते हैं, कि हम सोचने पर मजबूर हो जाते हैं, कि इन संकेतों का क्य सटार्थ है संकेतों के साथ हमारे चीवन में शुब या सुब्ता का पिरग कराते हैं और उन सप्नों का उया हम्प्रियोक करने हैं उन्हें अंक्छे से समझगें तो भी हमें भविश्य की तुम्हें छीपी बातें समझ में आ सकती हैं। तो जब दाहिना भाग फड़कता है, चाय उसमें हमारा कान फड़के, हमारी भावे फड़के, हमारी पलके फड़के, या हमारे पाउं में हलकी सी फरकन बार बार पैदा होती हो। तो वो कहीं न कहीं सुबता का संकेत देती है, लेकिन अब उसे समझना होगा कि पाउं फरके तो सुब यात्रा हो। हात फरके तो इन हातों से सुबकारिय हो। आग फरके तो कहीं न कहीं आपको विजशिरी की प्राप्ती हो या कोई सुब समाचार की आपको प्राप्ती हो वे। ऐसे ही अब यहाँ छोटी सी बात बीच में रोक के कहूं कि ये संकेत मात्र नहीं हैं। इन संकेतों में बहुत गहरे राजचिपे हैं। लेकिन अब यहाँ दो बाते हैं। व्यक्ति जातक मैला पुरुष कोई भी। जितनी आपकी साधना शुद्धता से होती हो जितना आप हरदे से स्वच और शुद्ध हो उतना ही यह संकेत आपके उपर अच्छे लागू होते हैं। हाँ यह बात भी होती है। अब एक पापी व्यक्ति सपन देखता है उसके सपनों का अर्थ अलग है। सच्चा आर्थ होता है और जो आपके अंग फड़कते हैं उनका भी महत्तों होता है। यहां एक एक्जांपल दूँगा मैं रावन के राज्य में रावन की लंका में त्रिजटा समने नाम सुना हो। अब त्रिजटा अक्सर सीता मता के आसपास पहरे के लिए उनको बिठा दिया गया था। त्रिजटा महां रहती थी। और त्रिजटा को भी यह मालुम था है कि यह देवेश्वरी हैं, यह भोवनेश्वरी हैं, यह भगवती हैं, यह जगदंबा सवरूपा हैं। और रामण ने किसी गलत नियती से इनका हरन किया है लेकिन ये गलत है तिलिजटा को स्वम सपना आता है कि वो रामण के परिवारों को उसके भाईयों को मुंड मुडाय हुए तेल के लिप में लिप्त देखती है और उंट की सवारी पर इंदरजीत को किसी और की सवारी पर रामण को किसी और की सवारी पर अशुप चिन्नों पर अशुप चुपायों पर और रामण को भी उंट की सवारी पर वो दक्षिन दिशा की तरफ देखती है और दक्षिन दिशा क्या है दक्षिन दिशा आप समझते ही हैं कि हम मुर्दे को दक्षिन दिशा की तरफ पाउं करके रखते हैं उसको ले जाते हैं इसलिए कहा जाता है कि रात्री में सोते समय हमारे पाउं दक्षिन दिशा में नहीं होने चाहिए और वो सपन में ये भी देखती है कि एक बलवान ऐसा बानर रूपी योद्धा जो लंका को अपनी पूछ से जलाद करके बस्म करने के रूप में आता है ये सारे सपन को वो सीता मया से सुना रही है और कह रही है कि है जकदंबा है सीता मा मेरे सपन इस प्रकार से हैं मुझे लगता है कि बहुत जल्द रावन की जो बुरी चीजें हैं रावन का जो बल है वो छिर्ण होने वाला है और परभूर श्री राम श्री रहीं आएंगे और अपने बाहुबल के सहरे आपको यहां से ले जाएंगे और वही होता है त्रिजटा के सपन सत्य होते सपनों म आचारियों ने उन सपनों का वर्णन सुद्धधन से किया तो वो सपन भी वाद में सारे के सारे सपन सच्चे निकले आप में से भी ऐसे बहुत लोग होंगे जो सपन देखते हों और अक्सर उनके सपन अच्छे होते हों बुरा देखते हैं तो बुरा होता है अच्छे दे अपने सुर्था का रूप ले ले लगेंगे, सब्जेक्ट है संकेतों का, कई बार कुछ ऐसे संकेत हमें दिखते हैं, जो संकेत बहुत बड़ी कहानी को यहीं रखते हैं, तरजटा से ही जुड़ी एक बात, मुझे रामन वाली बात याद आती है, रामन के ही लंका की बात य अंग फरकन लगें, महवती के वामंग फरकने लगते हैं, सीता माता के वामंग फरकने लगते हैं, बाई नित्र फरकने लगता है, वाम कंधा फरकने लगता है, वाम वस्तर फरकने लगते हैं, और उसी के साथ साथ इस परकार से दिदिद्प्यमान उनका चेरा हो जाता है, कि जैसे चंद्रमा को राहू ग्रस राहा हो और चंद्रमा को राहू ग्रस ना पाए और उसकी ग्रसता से दूर चंद्रमा विंब एक सुन्दर नजर आता है ऐसे भगवती का दंदमाता हुआ चेरा भगवती को संकेत के रूप में नजर आता है और वामंग भग्वति के फरखने रगते हैं विजय श्री विजय श्री विजय श्री रावन के उपर चड़ाई होती है और आपको बाकी सारी बाते पता ही हैं ऐसे ही हमारे जीवन में हम संकेत बहुत सारे देखते हैं बहुत सारे संकेत होते हैं हम घर से बाहर निकलें और बाहर निकलते ही हमें किसी हरी सबजी के हरे फल के या किसी फलों से लदी हुई रिक्षा के या किसी ऐसी चीज़ के दर्शन होते हैं अच्छा होता हैं हमें मयू गर्षे बहार निकलते ही को यह को फुचष से बाँ निकलते ही हमें कोई व्यक्ति हाथ में जल्गा लोटा कुणा हुआ लेकर का लोटा उप हुआ प्रसाथ वह लेकर दो यह ता है इतया है हम घर से बहार पॉएम्र। रहते ही यदि लगे के संक घंटा घर प्याल धबनी ज्हांज की आवाजा में सुन दो ये तो शुब होता है और लगे हम घर से बाहर निकल रहा है कि कुता साब रुदन धबनी में रो रहा है अच्छा बात नहीं है ऐसे ही छीख को लेकर के भी भूत ब्रक्ति वह जाते हैं तो ये कभी हमने पहले बताया था इसक कई उसकार्य पर उस दिन जाड़ों फिर जाती है और इसके अलावा यह कहीं कोई पानी का च्छड़काव करता आपको व्यक्ति दिखे जैने के सड़क के ऊपर कई बार जैसे च्छड़काव करते हैं साबसुद बनाने के लिए वह संकेत अच्छा होता और इसके साथ साथ जब हम घर से बहार निकलें और घर से बहार निकलते ही हमारा कौनसा स्वर सूर्य स्वर चल रहा हो सूर्य स्वर हमारी नासिका में दो स्वर होते हैं चंद्र स्वर और सूर्य स्वर जो लेफ्ट साइड में है वो राइट साइड में है वो सूर्य स्वर है हम बहुत लोग ऐसे हैं किसी हस्ताक्षर करते हैं किसी पाइल पर को शुनीयंचेश करते हैं सूर्य सवर्मन कर चान। कोई प्रयोग करते हैं सूरिय सवर्मन करते marketing के ऊपर проlier eating करतेун किसी से मिटिंग करते हैं, किसी सरकारी या किसी जरूरी दस्ता वेज के उपर सिकनेचर करते हैं, तो सुरिय सुर में करते हैं, गर से बाहर निकलें, सुरिय सुर चल रहा हो, तो भी बहुत अच्छा मना जाता है, कहने का भाव साथ को, अब बहुत लोग मजाग उडाते हैं, रहे क्या भारत में इस प्रकार की की जो को मानेता है क्या जोतिश है क्या ये सकुन है क्या आप सकुन है क्या संकेत है देखो भाया नाच ना जाने आंगन टेड़ा जिन्नों ने इन चीजों को परखा है समझा है हमारे मनीशियों ने सास्तिलों में वर्णन किया उन्होंने ऐ पढ़ने को मिलता है ना सीता माता जब गा रही है कि वाम वाम अंग फरकन लगे मंजुल मंगल मूल तो ऐसे भी तुलसिजाज जी ने उसकी रिच्णा की है कहने का भाव और तुलसिजाज जी ने स्विम जोतिस की कई बड़ी गंभिरता को लिया है उदर नारद जिनके जिन है ना हमारे अधर वेद में बहुत सारे ऐसे गुप्त प्रियोगों का समयोजन हैं बहुत सारी बहुत सारे गुप्त रहस्ये गुप्त मंत्र विधी टक्नलोजी बहुत सारी चीजों का अधर वेद में जखीरा समया हुआ है और उसी के साथ साथ यह सामवेद में देखें तो कितनी गायन शैली, बहुत सारे मंत्र, बहुत सारी चीजें हमें सामवेज से प्राप्त होती हैं, कहने का भाव के हमारे तो सास्त्रों में, हमारे वेदों में, हमारे पुराणों में, उप पुराणों में, उप निशदों में, तो ये बाते कूट-कूट करके भरी गई है लेकिन आज उनके मन्थन करने के आवशक्ता है उनके पढ़ने के आवशक्ता है उन्हें समझने के आवशक्ता है और उन्हें समझाने वालों की वी आवशक्ता है और समझाने वालों के सास्ता समझने वालों की वी आवशक्ता है इसलिए भाया मेरे बहने मेरी बच्चो हम आप से प्रक्टिकली भी नहीं मिल पा रहे हैं तो हमारे मिलन का यह बहुत संदर जरिया है यूट्यूब यह प्लेटफार्म इसलिए जो भी हमारे धाम से चैनल से हम से जुड़े हैं तो हम प्रति दिन प्रियास करते हैं कि कुछ न कुछ नई शिक्षा नई बात आपको ले करके आमें और आपके परिवार के बड़ों की तरह बजुर्गों की तरा है पिता तुल्य हो करके आपको अच्छे सिह्ष्य हम समझाने का प्रयास करें तो संकेतों मेंанे बहुत गहरे आर्थी है हैंडा लेफ्ट पूर्शों का वा मंंग फडखना आंग और महिलाओं का दायं फडखना शुब नहीं होता विसमें पूरी वास्प्ताः पूरी सच्चाई है कभी और इसको गंभिर्ता के साथ हैं का आगो जोडते हैं हम भागवान श्रीराम से ओम रामो राजमनी सदा विजयते रामम्रमे संबजे रामे नाविहता निसाचर्चमू रामायतास्मैनमा रामा नास्ति परायनं परतरं रामस्यदा सोम्यःं रामे चितलया सदा ववतुमे भोराममा मुद्धर राम रामेती रामेती रमे रामे मनोरमे सहस्त्रनाम तत्तुल्यं राम नाम वरानने आदो रामत पोवनं दिगमनं हत्वाम्रिगं कांचनं वैदेई हरनं जटायुमरनं सुग्रिवसां वासनं वाले निग्रहनं समुत्रतरणं लंकापुरे दाहनं पस्चाद्राबन कुम्बकर्णहननं इतद्रामायनं कबच बना लें ध्यान करें राम जी को शुबासिस हम सब के उपर बरस रहा है देखो साथ को बहुत सारी चीजें हैं जो रोज रोज आपको समझाने की हैं प्रेम पूर्वक समस्ते रहिएगा दोनों चैनल से जुड़े रहिएगा कई बार समय ना मिलने के वज़े से फेस्बुक प्लेटफर्म पर फेस्बुक पेज पर कुछ चीजे नहीं अप्लोड कर पाते हैं लेकिन दोनों चैनल पर तो हम प्रियास करते ही हैं तो आप लोग इंद्राक्षी धाम से और हमारे मुख्य चैनल प्रोफेसर दर्में शर्मा के नाम से बहुत अच्छे से आप लोग जुड़िए औरों को भी जोड़ने का प्रियास करिएगा चलिए आप स्वस्तन हैं इन पता नहीं कितने सारे लोगों को इन्होंने डिप्रेस्ण सुबा रहा है नया मोटिवेशन दिया है काम का इनका जो एक अनुभव था कि एक मेरी बाते इन से लगातार कभी कवार हो जाये करती हैं एक दिन मेरी बात हो रही थी अचानक इन्होंने प्रश्न किया कि क्या करिब4 पांस दिनेों से कउँओ का जौंड मेरे घर पे मन रहा था। मैं यहीं सोचने परेशान था यह सुब है असुब है क्या चीज किए तुम इनसे मैंने हने का क्या मैंने आपको बताया कि मेरे घर में कोवे आ रहे हैं, कहने नहीं मुझको दिखाई पड़ रहे हैं, तो कुस तो आलोगिक है इनमें, दूसरा क्या है जो इनका उदेश है, जब महाकुम में आये थे, मेरे इन से वारता हुई, तो मैंने इनका उदेश जानना चाहा कि किस उदेश के लिए आप काम कर रहे हैं, तो जो उदेश है, उन्होंने मुझको बताया, मैं मन्द से इनके उदेश के साथ जुड़ गया, इनके साथ तो जुड़ा था ही, अब इनके उदेश के साथ भी हूँ मैं। कारिक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को फ्रेस करें ताकि आप देख सके हमारा कारिक्रम सबसे पहले, और अधिक जानकारी के लिए फेस्बुक पेश को लाइक करना ना भूलें। कारिक्रम कारिक्रम जाएक्रम कारिक्रम